स्वागत है आप सभी का Rasu ki Rasoi में। तो चलिए आज हम बनाते हैं इडली। तो इडली के लिए एक कटोरी सूजी ली, यानी रवा, आपके यहाँ सूजी भी बोलते होंगे। तो एक कटोरी सूजी ली। अब एक कप लेंगे मट्ठा। देखो इसे मट्ठा भी बोलते हैं और छाछ भी बोलते हैं। आपके पास मट्ठा नहीं है तो आप दही भी ले सकते हैं, पर दही खट्टा नहीं होना चाहिए ज़्यादा। तो आप इसे मिक्स करते हैं अच्छे से। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जितने अच्छे से मिक्स करेंगे ना उतने ही अच्छा बैटर बनेगा। इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे कि एक भी इसमें गांठ ना रहनी चाहिए, इतने अच्छे से मिक्स करेंगे। और ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल लेंगे।
स्वाद अनुसार।
अब इसमें डाल लेंगे स्वाद अनुसार नमक और डालेंगे इसमें थोड़ा रिफाइंड ऑयल। इससे इडली बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट बनती है। ये अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जितना अच्छा अपना बैटर बनेगा उतनी ही अच्छी अपनी इडली बनेगी। तो अब इसे रख देते हैं ढक के 10 से 15 मिनट के लिए, जब तक कर लेंगे अपने सांभर बनाने की तैयारी। तो चलिए सांभर के लिए लौकी लिए छील ली उसे, अब काट लेंगे छोटे छोटे पीसेस में, बिल्कुल बारीक तरीके से। और आपके पास जो भी सब्जियां हों आप ले सकते हैं, पर हमारे पास अभी लौकी और बैगन ही था तो हमने लौकी और बैगन का ही यूज किया है। जो भी सब्जियां आप ले सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे कद्दू, आप कद्दू भी डाल सकते हैं, बीन्स हुई वो भी डाल सकते हैं। बैगन को कट कर लिया, अब इसे धुल लेंगे। चलिए अब डालते हैं अपने ये लिए अरहर की दाल, इसे धुल के अब डालते हैं कुकर में। डाल देंगे अपनी सारी धुली हुई सब्जियां। अब इसमें डालेंगे एक टमाटर। टमाटर डालने से ना इसमें खटाई अच्छी आ जाती है। तो एक टमाटर पहले डाल देंगे और जब तड़का लगाएंगे तब डाल देंगे। अब डाल देंगे पानी। पानी उतना ही डालना है कि सब्जियां बस डूब ही जाएं। डाल देंगे नमक, हल्दी, बस बंद करके रख देते हैं पकने के लिए रख दिया। तो ये सांभर मसाला, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, खटाई, नमक। तो ये देखो हमारे 4-5 सीटी आ गई। तो सांभर देखो कितना गाढ़ा हो गया। तो इसमें डाल देंगे गर्म पानी। गर्म पानी ही डालिए, ठंडा मत डालिए, गर्म पानी डाला जाता है इसमें।
देखो डाल दिया है। जितना आपको पतला गाढ़ा रखना हो उसी हिसाब से आप पानी डाल दीजिए। वो हमें इतना ही रखना है बस। अब करते हैं छौंकने की तैयारी। रख दी है कढ़ाई। अब डालेंगे इसमें ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे जीरा, रा, राई, डाल देंगे लाल मिर्च। आपके पास कड़ी पत्ता भी हो आप डाल सकते हैं, हम डालना भूल गए, सॉरी। अब डाल देंगे इसमें प्याज, हरी मिर्च। अब इसे अच्छे से भूनने देंगे जब तक ये थोड़ा रेड रेड ना हो जाए। अब ये रेड हो गई थी तो इसमें डाल दिया है टमाटर। टमाटर अच्छे से गल जाए तो ये डाल देंगे हम मसाले अपने जो अपने निकाले थे ना पहले। अब मसाले को अच्छे से भूनने देंगे। अब डाल देंगे इसमें थोड़ा सा पानी कि मसाले चले नहीं, अच्छे से भुन जाएं। देखो भुन गए ना, तेल छोड़ दिया है अलग, मसाले भुन गए। अब डाल देंगे सांभर। देखिए डाल दिया है। इसमें गर्म पानी डाला था ना पहले, तो इसमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस पक गया। और अभी भी आपको गाढ़ा पतला लगे तो अभी आप गर्म पानी डाल सकते हैं। देखो सांभर एक खौल आ गई तो सांभर बन के तैयार। अब डाल दिए हरी पत्ती। देखो बन गया ना। अब चलिए इडली बनाने की करते हैं तैयारी। पहले रख देंगे कुकर, इसमें पानी डाल के गर्म होने के लिए, जब तक हम अपना बैटर देखते हैं। ये देखो गाढ़ा हो गया ना, सूजी फूलती है ना तो बैटर गाढ़ा हो जाता है, तो इसमें थोड़ा पानी डाल लेंगे। अब डालेंगे इसमें इनो, एक पैकेट से थोड़ा कम डालिएगा, बस इतना ही काफ़ी है। अब डाल देंगे इस पर पानी। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, इसे एक ही डायरेक्शन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर बन के बिल्कुल रेडी है इडली बनाने के लिए। चलिए अब हम अपने सांचे में तेल लगा लेते हैं इडली के सांचे में। देखो इसमें अच्छे से ऑयल लगा लीजिए, नहीं तो इडली बाद में निकलती नहीं है, वो चिपक जाती है तो वो टूटने लगती है निकलने में, तो ऑयल अच्छे से लगा लीजिए। लग गया है ऑयल। अब लगाते हैं, अब भरते हैं इडली का बैटर। भर दिया, बस इतना इतना काफ़ी है, क्योंकि इडली फूलती है ना बनने के बाद, तो बस थोड़ा ही थोड़ा काफ़ी है। भर लेंगे अपना इडली का बैटर।
देखो ये भर लिया, अब इसे फिट कर देंगे। आपके पास सांचा नहीं है तो आप प्लेन थाली के अंदर, कढ़ाई के अंदर ऐसे रख के बना सकते हैं। देखो रख दिया है इसमें, हाँ अच्छे से रखिएगा, बहुत गर्म होता है, भाप निकलती है, इसे सीटी निकाल देंगे कुकर की। चलिए रख देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। अब सर्व कर लेते हैं अपना सांभर। देखिए कितना अच्छा बना है, कलर भी देखो कितना अच्छा आया है, बहुत टेस्टी भी बना है। और चलिए अब इसे अब निकाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा बना है, एकदम मार्केट जैसा, मार्केट से भी अच्छा। आप टेस्ट करेंगे तब पता चलेगा अपनी इडली बनकर हो गई है रेडी। निकालते हैं। अब ये थोड़ा ठंडी हो जाए ना तभी निकालिए, नहीं तो गर्म में निकालने लगते हैं तो टूटने लगती है, निकलती नहीं है, चिपक जाती है और टूट भी जाती है। देखना कितने अच्छे से निकल आएगी। देखो ऑयल लगा दिया था तो पूरे अच्छे से निकल आई है। अब इसे कर लेते हैं प्लेट में सर्व। देखो आई है ना कितनी जाली, परफेक्ट बिल्कुल। रख लेते हैं अपनी इडली। हमने तो सारी की सारी इडली इसी में रख दी। चलिए अब देख के खाने का मन करने लगा, मैं तो चलिए अब खाने से। आप भी बनाइए और खाइए। देखो आपको हमारी डिश अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। देखिए कितनी अच्छी जाली आई है, आई है ना बिल्कुल परफेक्ट जाली। लीजिए आप सबके लिए, आप भी बनाइए और खाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।